हेलो दोस्तों, एक थ्री ब्लेड का फराटा फ़ैन है। इसको मैं खोल के देखा, इसका कॉयल जल गया। तो इसको नया रिवाइंड करूँगा, इसका डेटा वगैरह सब कुछ मैं बताऊँगा। तो आप लोग कैसे हो? और मेरा जो YouTube चैनल है Giri Electrical, आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करना। ये उसका कोर है एक इंच, देखिए एक इंच का कोर है, आप लोग देख सकते हो। तो इसका स्लॉट पेपर मैं लगा के रखा हूँ। इसका जो स्लॉट है वो है चौबीस स्लॉट है। इसका वायर गेज और कैसे रिवाइंड करूँगा वो आप लोगों को मैं दिखाऊँगा। तो पहले से मैं देखिए लच्छी कॉयल बना के रखा हूँ। तो इसका जो पिच रहेगा वो है एक से चार में दो राउंड घूमेगा और एक से छः में तीन राउंड घूमेगा, ठीक है। इसका जो वायर गेज है वो है, देख सकते हो। तो अभी इसका जो वायर गेज है वो है तीस नंबर है, SWG थर्टी है। देखिए मिडिल में बीच में दो स्लॉट खाली छोड़ के एक से चार में इसमें दो राउंड होगा, घूमेगा वो कॉयल, ठीक है, देख सकते हो। और उसके बाद थोड़ा हल्का सा मैं लॉकिंग पेपर लगा के उसको घुमाऊंगा, वो लॉकिंग पेपर बाहर निकल के फिर से एक राउंड उसमें ये करूँगा। तो जितना चाहो आप लोग खींच ले सकते हो। और इसका जो कॉयल साइज जो है, मैं जो नया लोग है तो मिस्त्री जो है, आप लोग इसमें सैंतीस इंची कीजिए तो आप लोगों को दिक्कत नहीं होगा। तो नहीं तो छत्तीस साइज में भी आ जाता है, तो वो थोड़ा डिपेंड करता है वो मिस्त्री लोगों को, भाई को नया है क्या पुराना है, कैसा बाइंडिंग करता है, तो उसके लिए। तो मैं और इससे शुरू कोर होगा तो उसमें आप लोग पैंतीस नंबर। मैंने इसको दो राउंड घुमा दिया एक से चार में, देखिए। उसके बाद मैं भाटक्स पेपर लगा दिया, थोड़ा सा बड़ा काट के लगाया क्योंकि उसके ऊपर स्टार्टिंग का कॉयल का एक राउंड आएगा, इसीलिए, ठीक है। अच्छे से समझ लीजिए। एक से चार में आप लोग देख सकते हो मैं दो राउंड घुमाया और एक से छः में तीन राउंड घुमाऊंगा। देखिए मैं अभी एक से छः में कॉयल बिठा दिया एक राउंड, देख सकते हो।
और इसका जो वायर जो है तीस नंबर है SWG थर्टी है और इसका टर्न है एक सौ हंड्रेड टर्न है, ठीक है। आप कोई भी फाराडा थ्री ब्लेड का वो हाथी की जो कान होता है उसकी तरह चार ब्लेड का जो जो भी कॉयल है, आप लोग सौ टन डालिए और S W G thirty number मैं मतलब तीस नंबर दीजिए और इस तरह डिपेंड कीजिए, कोई स्पीड का प्रॉब्लम नहीं आएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, इसको मैं दो राउंड घुमा दिया, ये लास्ट थ्री राउंड होगा इसमें एक से छः में, देख सकती हो। थोड़ा सा मेरे हाथ में तकलीफ है, इसीलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है अभी कॉयल करने के। तो अभी मैं इसको अच्छे से लिपट के देखिए तो उसको तीन नंबर जो राउंड होता है उसको ठीक से बिठाने के बाद उसको घुमाऊंगा। देखिए इस तरह से पूरी मोड़ देना है। और एक बात है, जो मैं जिस तरफ मोड़ रही हूँ आप उस तरफ भी नहीं, दूसरे तरफ भी मोड़ सकते हो, लेकिन सभी कॉयल को जितने कॉयल है स्टार्टिंग लाइन चारों कॉयल बिठेगा तो उसको उसी तरफ में ही घुमाना होगा, घुमा के उसको कॉयल बिठाना हो चाहिए। नहीं तो दूसरी तरफ आप लोग एक कॉयल इधर और एक कॉयल उधर घुमाओगे तो उसमें कॉयल नहीं चलेगा। ठीक है, वो मैं देखिए मैं बिठा दिया हूँ एक से छः में तीन राउंड और एक से चार में दो राउंड घुमाया था, तो उसमें स्टार्टिंग का एक राउंड आएगा, फर्स्ट राउंड जो होता है उसके उसको मैं जब starting coil बिठाऊंगा तो आप लोगों को उसका वायर गेज और कितना साइज होगा कॉयल का और SWG कितना है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊँ। तो अभी देखो फिर से एक कॉयल बिठाऊंगा तो एक से चार में ही, और मैं देखिए देख आप लोग तो बीच में एक स्लॉट खाली छोड़ना है, क्योंकि एक से छः का जो कॉयल वो बीच में जो खाली है उसमें आएगा, तो इसीलिए ठीक है उस ये वाला स्लॉट खाली छोड़ना है। उसके बाद सेकंड स्लॉट में आप लोगों को एक से चार में आप लोगों को बिठाना है। ठीक है, देखिए मैं सेकंड कॉयल बिठाने के बाद जल्दी से मैं इसको रिवाइंड करके आप लोगों को starting coil running coil बिठाऊंगा के बाद आती हूँ। तो अभी देख सकते हो मेरा स्टार्ट running coil कंप्लीट हो गया। इसका जो एयर गेज जो है थर्टीस नंबर है, थर्टी SWG और इसका टर्न है सौ टन है, हंड्रेड टन है, ठीक है। और इस लच्छी की की टोटल गोलाई में जो है वो है <clears throat> छत्तीस इंच है किया हूँ। तो नया मिस्त्री जो लोग है तो एक इंची में आप लोग छत्तीस इंची नहीं बिठा पाओगे तो इसको आप लोग सैंतीस इंच करके बिठाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अभी मैं starting coil बिठा रही हूँ। तो देखिए एक से चार में सेमी आएगा। देखिए जो पहले जो एक से दो राउंड में स्टार्ट रनिंग का कॉयल बिठा था उस, उसके ऊपर ही ये कॉयल बिठेगा फ़र्स्ट राउंड। देखिए मैं बिठा दिया हूँ। तो पूरी खींच लेना है इधर, अच्छे से खींच लेना है, जितना चाहो खींच लो। तो बाद में कॉयल का कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, तो इसीलिए पूरी की पूरी खींचना चाहिए आप लोगों को भी, ठीक है। क्योंकि लास्ट जो राउंड होता है उसमें तार शॉर्ट कम हो जाता है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ जितना चाहिए खींच ल खींच लेना चाहिए। तो इसका जो वायर गेज है वो है बत्तीस नंबर, थर्टी टू है, SWG और थर्टी टू है। इसका टर्न जो है वो है एक सौ पच्चीस टन है, ठीक है। और ये भी एक से छः में तीन राउंड घूमेगा और एक से चार में एक राउंड ही आएगा। उसके बाद इसका जो है एक से छः में मैं अभी कॉयल बिठा रही हूँ, इसमें तीन राउंड घूमेगा। ये जो ये जो वायर है इसका जो लच्छी का गोलाई में है वो उनतीस इंच कीजिए, ट्वेंटी नाइन इंच कीजिए गोलाई में, तो परफेक्ट आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। थोड़ा बड़ा होगा, आधा इंच बड़ा कर सकती हो, एक इंच का बड़ा कर सकती हो। तो इसमें नया जो मिस्त्री लोग है उसको <clears throat> शॉर्ट कॉयल में बिठाना बहुत प्रॉब्लम होता है, तो इसीलिए मैं बताया। तो ये बातें, तो इसको मैं देखिए मेरा जो starting coil है वो मैं पहला वाला कॉयल मैं बिठा दिया हूँ, उसके बाद लॉकिंग पेपर लगा रही हूँ, आप लोग देख सकती हो। थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है तो मैं कंप्लीट कर दिया हूँ। देखिए starting coil का एक राउंड घुमा, तो पहले से मैं बता रही हूँ रनिंग जो कॉयल है उसमें SWG तीस नंबर दीजिए और स्टार्टिंग में SWG है थर्टी टू दीजिए। कोई भी थ्री blade farata fan हो, जो cooler motor भी बोलता है इसको, ठीक है, तो इसको आप लोग इस डेटा से रिवाइंड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। मैं जिस जब जितना दिन काम कर रही यही डाटा सभी फराटा में मैं डाला हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो जो हाथी का कान का तरह जो ब्लेड होता है उसका थ्री ब्लेड तो उसका एक कोर है, इसको मैं रिवाइंड किया हूँ। जो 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 कोई भी डेटा कंपनी का दिया है वो छोड़ दीजिए, नहीं गिनना है आपको। आप लोग मैं जो ट्रान बताया वो ट्रान दीजिए, देखिए कोई भी प्रॉब्लम दिक्कत नहीं आएगा। और कॉयल जो है आप लोग आपकी मर्ज़ी से भी बना सकते हो, और मैं तो इसमें बोला बोल दिया हूँ कितना ये लगेगा। तो आधा इंच का कोर होगा तो उसमें पैंतीस इंच का चौंतीस इंच का ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, इजीली आ जाता है। तो आप लोग इस तरह रिवाइंड कीजिए। और मैं जो सेकंड कॉयल डालने जा रहा हूँ स्टार्टिंग का, मैं फिर से रिपीट करता हूँ। और उसके पहले मैं बताती हूँ, मेरा जो YouTube चैनल है Giri electrical, please like and subscribe करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना, क्योंकि नए नए वीडियो जब मैं अपलोड करूँगा तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। और ये तो बहुत बड़ा वीडियो है, इसीलिए इसको मैं काट कर थोड़ा काट दिया हूँ। और अभी सीजन का टाइम है, इसीलिए इसका फुल रिवाइंड भी नहीं देखा पाऊँगा। तो ये जो है मैं लीड का वायर मैं सोल पहले से करके रखा हूँ। ये जो येलो कलर का है ये रनिंग का कॉयल का है, और ये ब्लैक वायर जो है स्टार्टिंग का है, ठीक है। इसको मैं इस तरह स्पार्किंग से रिवाइंड करूँगा, क्योंकि इससे तांबे को तांबे से जोड़ देता है। देखिए बहुत ही स्पार्किंग हो रही है, बहुत ही अच्छा है। और पहले इस तरह आप लोग भी रिवाइंड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगा। देखिए और सालों भर चल जाएगा। जो कॉयल में जो क्या बोलता है, वो जो स्पीड का लीड निकलता है तो उसमें कॉयल जल जाता है, तो इसीलिए मैं इसमें रेगुलेटर यूज करता हूँ, ठीक है। चाइना वो छोटा वाला जो रेगुलेटर होता है वो स्विच बोर्ड में रहता है, उसको मैं यूज करता हूँ स्पीड कंट्रोल के लिए। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बीस पचास रुपये ज़्यादा लेता हूँ तो उस उसके लिए तो मैं बोल देता हूँ। तो कंपनी का जो ऑयल रिवाइंड किया वो होता है स्पीड कॉयल में ही कम कर ज़्यादा करता है, तो इसीलिए उसको मैं कम जो कस्टमर है उसको बता देता हूँ। तो इसमें बहुत दिन चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कॉयल में आप लोग स्पीड कम बेसी करोगे तो उसमें कॉयल जल्दी जल जाएगा, एक साल में अंदर बा एक डेढ़ साल में जल जाता है कुछ। तो आप लोग भी रेगुलेटर यूज कीजिए। तो मेरा कंप्लीट हो गया। उसके बाद मैं टेस्ट करूँगा इसका कॉयल जो है शॉर्ट वगैरह है क्या, ठीक ठाक है, तो इसको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ठाक है। तो इसको स्टार्टिंग में आप लोग बत्तीस नंबर यूज़ कीजिए और रनिंग में आप लोग तीस नंबर लीजिए। starting coil में आप लोग एक सौ पच्चीस टन दीजिए बत्तीस नंबर से और रनिंग में तीस नंबर से शॉर्ट रन दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना। टाटा।